स्वागत है स्टूडेंट, यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है कि the displacement of a body along X axis depends on the time as then the velocity of the body. देखिए एक इक्वेशन दिया हुआ है, रूट अंडर एक्स बराबर टी प्लस वन, ये मेरा इक्वेशन है। एक्स का मतलब यहाँ पे displacement है और टी का मतलब यहाँ पे टाइम है, और हमसे पूछ रहा है कि इस बॉडी का वेलोसिटी कितना होगा। सबसे आसान तरीका इसमें जो हम हम लोग अपना सकते हैं वो ये है कि दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दीजिए। सबसे पहले स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स, तो रूट एक्स का स्क्वायर एक्स हो जाएगा और टी प्लस वन है उसका स्क्वायर करेंगे, टी प्लस वन का स्क्वायर, दोनों तरफ स्क्वायर कर दिए तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर है तो T square plus one square plus two A B, ये हो गया आपका टी प्लस वन का होल स्क्वायर। ठीक है, अब इस इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमको वेलोसिटी मिलेगा, क्योंकि x का differentiation with respect to time, differentiating with respect to time, differentiating with respect to time, तो d x by d t हो जाएगा जिसको वेलोसिटी बोलते हैं, और टी स्क्वायर हो जाएगा टू टी। जब भी एक्स स्क्वायर होता है तो उसका डिफ्रेंशिएशन टू एक्स लिखते हैं, टी स्क्वायर होता है तो उसका डिफ्रेंशिएशन टू टी लिखते हैं। ठीक है, ये फॉर्मूला से आता है। सो टी स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू टी, वन का डिफ्रेंशिएशन ज़ीरो होगा क्योंकि वो कांस्टेंट वैल्यू है, प्लस टू टी, तो देखिए टू जैसा वैसे ही रहेगा और टी का डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा, एक्स का वन हो जाएगा, जेड का वन हो जाएगा। इस तरह से टी का डिफ्रेंशिएशन टाइम के साथ करेंगे तो वन हो जाएगा। तो ये जो d x by d t है यही मेरा वेलोसिटी है, तो वेलोसिटी इक्वल टू कितना आ गया, टू टी प्लस टू। तो ये मेरा वेलोसिटी है। अब आप इसमें देख सकते हैं कि जैसे टाइम अगर ज़ीरो है, टाइम कितना है ज़ीरो है, तो उस टाइम टाइम अगर इसमें ज़ीरो रखेंगे तो वेलोसिटी का वैल्यू आएगा टू। उसी तरह से टाइम का वैल्यू अगर वन रखते हैं तो वेलोसिटी का वैल्यू आ जाएगा थ्री, क्योंकि two into one plus two three हो जाएगा। अगर टाइम का वैल्यू आप टू रखते हैं तो two into two four plus two six हो जाएगा। तो जैसे जैसे समय बढ़ रहा है यहाँ पर मेरा वेलोसिटी भी बढ़ रहा है। तो इसके लिए हम लोग का ऑप्शन ए सही होगा कि the velocity of the body increases with time. I hope आप ये क्वेश्चन समझ गए होंगे। Thank you so much for watching.